ना कोई था, ना कोई चाहिए, और मुझे फरक नहीं पड़ता कि कोई क्या कहेगा, क्या सोचेगा, जिंदगी के इस सफर में मैं कल भी अकेला था, आज भी अकेला और आगे भी अकेला है रहूँगा, मुझे नहीं चाहिए किसी का साथ, और मैं जैसा भी हूँ, बस सही और मुझे अपने उपर पूरा विश्वास है कि एक दिन मुझे अपने उस काम में सफलता जरूर मिलेगी और किसी ने क्या खोग कहा है कि जिन्दगी में अगर सफल होना ही है गुस्सा बेज़ती अपमान बहुत जरूरी है और अगर आपको ऐसा लगता है कि आप चैक कितनी भी कोशी से क्यों ना कर ले मुझे अपने उस काम में सफलता नहीं मिल सकती तो याद रखना मेरे दोस्त परिस्ते जा सीधी हराती नहीं है पहले वो गिराती है फिर उठने का मौका देती है फिर दुबारा गिराती है उसके बाद इतना कमजोर कर देती है कि हम खुदी ललकडा कर गिर जाते है हमत तूट जाती है कुछ समझ नहीं आता डर सीने में घर कर लेता है मन हारने को चाता है कोई नजर नहीं आता जिंदगी अर्थ हीन होने लगती है भगवान तक से विश्वास उठने लग जाता है बस हम हार स्विकार करने जाई रहे होते हैं कि मन से एक आवाज उठती है क चलो एक बार कोशीज और कर लेते हैं क्या पता तस्वीर अलग हो और यहीं नहीं हमारी जीत का कारण बनता है इसलिए हमेशा अपने उपर विश्वास रखो भरोसा रखे और कोशीज करते रहें और अगर आपको फिर भी ऐसा लगता है कि मुझे अपने इस काम में सफलता नहीं मिल रही है तो इस बात को हमेशा ध्यान में रखना शपने टूटेगे एक बार नहीं दो बार नहीं कई बार टूटेगे लेकर इतना सब होने के बाद भी जिन्दگी खतम नहीं होगी ये बात भी तेय तो क्या करें देखो फ़रक नहीं पड़ता कि आप को न है आपक आपको अपने उपर विश्वास नहीं है, तो ये दुनिया आप पर विश्वास कैसे रखेगी, कोई तेरा विश्वास रखने नहीं आएगा, कोई तेरा भरोसा रखने नहीं आएगा, तो ये खुदी अपने उपर विश्वास रखना होगा, अगर तू अपने जिंदगी से हार जाएगा तो तेरे सपनों का क्या होगा तेरे सपने सिर्फ एक सपने बन करी रह जाएंगे और किसी ने क्या खोब काये जब तक आपके सपने पूरे नहीं हो जाते तब तक अपने सपनों को किसी को बताया मत करो कितनी मेहनत कर रहे हो तुम ये किसी को जताया मत करो और जिन्दगी में हमेशा ध्यान में रखना हर समय से के तीन समाधान होते हैं पहला उसे स्वीकार करो दूसरा उसे छोड़ दो तीसरा अपनी पूरी जान लगा दो उसे बदलने में अपने उस काम में महनत नहीं कर रहे हो तो बेकार है जवानी आप जितना समय अपने इस मोबैल को देखने में लगाते हो अगर उसे आदा समय भी अपने उस काम में लगाते हो तो आपको एक सफल वक्ती बनने से दुनिया की कोई ताकत नहीं रोक सकती अपने उपर विश्वास रखो बलकि अपने उस दोस्त के साथ जरूर सियर करना जो अपने जिन्दगी से हार चोका हो उसे खुदी अपने उपर विश्वास नहीं है उसे अपने जिन्दगी के डिसीजन लेने में परिशान ही होती है तो अपने उस दोस्त को यह जरूर कहना अगर तेरे अंदर अपने जिन्दगी के डिसीजन लेने की कोई चमता नहीं है तो तेरे जिन्दगी के डिसीजन कोई और लेगा दोस्तों मैं सिर्फ इतना ही कहूँगा मेनत इतनी खामोसी से करो कि सपलता सोर मचा दे आज के इस वीडियो में बस इतना ही जैन जै भारत फिर मिलेंगे